दर्शकन, सोतागन, भाई और बैनों मातरी सक्तिकों नमन, चैनल 24 प्लस नियूज के खास, विशेश, मन, मौत, हमारी चेतना को जगाने वाला, चेतना का उर्द्वार ओन करने वाला, और हमारे मनुश्य जीवन की सार ठकता बताने वाला, कि हम मनुश्य भव के अंदर आए ह मनुश्य जीवन का सार क्या है, हमारे जीवन को किस तरीके से ढालना चाहिए, प्रारणब सही, बच्पन से, मृत्यू तक हमें किस तरीके से अच्छे से संसकार मिलने चाहिए, और हमें क्या करना चाहिए, लोकिक जगत के लिए, पारलोकिक जगत के लिए सम्मग्र रूप से सारा चिंतन देने वाला पुनुत्थान कारिकर में आपका हार्दिक स्वागत है अभी नंदने सदकार है पुनुत्थान कारिकर में हम प्रति दिन नए नए विश्यों के साथ प्रवेश करते हैं हर विश्यों को होलिस्टिक बनाया जाता है सांगु पांग बनाया जाता है और किसी भी रूची का हो, तो सभी की रूची का ध्यान रखते हुए, एपिशोड के अंदर वैसी वैसी बातों को शोच परक डाला जाता है, तभी एपिशोड त्यार होता दिसी करम के अंदर, आज हमें एक बहुत सूपर दार्शनिक विशे को लेकर कि आपके सामने प्रस्तूत हो रहे हैं आज का हमारा विशे ग्याता द्रस्टा भाव भाई और बैनों दर्शे गण सोता गण ये विशे मुक्ति का है जो लोग साधना करना चाते हैं और इस मनुश्य जीवन का सार निकालना चाते हैं कि आखिर मैं मनुश्य क्यों बनाऊं उसके लिए ग्याता द्रस्टा भाव विशे बहुत सुन्दर है इसलिए इसकी मैं सांगो पांग व्यक्या करना चाहूंगा ताकि व्यक्ति अगर इसको जीवन का जो एक उदेश्य बना ले जीवन का एक लक्ष्य बना दे तो शिग्र मुक्ति की और जा सकता है भाई और बैनों दर्शे कंट सोता है अगर हमारी भारती सस्कृति में कहा गया है कि चार बातें आती दुरलब है पहली बात ये है कि मनुशी जीवन का मिलना दूसरी बात है कि ईश्वर का जो शिद्धान्त है ईश्वर की जो व्यक्या है ईश्वर का जो उपदेश है उसको सुनने का अवसर मिलना तीसरा ये है कि उस अवसर के प्रती सरदा होना इश्वर के प्रती, भगवान के प्रती, आत्मा के प्रती, श्रदा होना और चौता है कि जो कुछ इशार की बाते हैं वो हमारे जीवन के अंदर ढालना जिसको की कंड़क्ट बोला जाता है, चारितर बोला जाता है तो इस तरीके से अगर किसी व्यक्ति कोई चारों बाते मिल जाती है तो उसका व्यक्ति का जीवन धन्य हो जाता है अब उस धन्यता को हम कैसे प्राप्त करें उस धन्यता को प्राप्त करने के लिए हमें इस रस्टी को समझना पड़ेगा हमें दो बातों का ध्यान रखना पड़ेगा कि सबसे पहले हमें चिंतन करना पड़ेगा मैं कौन हूँ दूसरा यह है कि इस रस्टी को चलने वाला कौन है यह जगत नियंता कौन है यह इस रस्टी कैसे चलती है जब वो दोनों बातों का हम सांगो पांग अध्यन कर लेंगे, स्वाध्याय कर लेंगे तो हमारे समझ में आ जाएगा कि हमें जीवन कैसे यापन करना चाहिए, सबसे पहली बात जब हम प्रशन अपने आप से करते हैं तो कि मैं कौन हूँ तो भीतर से जो हमें आवाज आती है, भीतर से हमें उस प्रशन का समाधान मिलता है कि मैं शुद्ध आत्मा हूँ हमारे शरीर के अंदर दो तरह की चीज़ें काम करिये जड़ और चेतन पूरा प्रयावरन, पूरी स्रस्टी दो पदार्तों से बनी होती है एक जड़ होता है और एक चेतन होता है चेतन किसे कहते है कि असंख्य चेतना मैं परमानों के पिंड़ को चेतना आत्मा कहते है कॉंसियसनेस कहते है और दूसरा जड़ किसे कहते है जिसमें वन होता है, गंद होता है घरस होता है, सपर्श होता है उसको हम जड़ कहते है जड़ कभी भी चेतन नहीं हो सकता चेतन कभी भी जड़ नहीं हो सकता दोनों सचा ये बहुत आरदा इटरनरस बहुत आरदा यूनिवर्सिल टुथ बहुत आरदा शार बहुत सत्य दोनों सनातन सत्य है ये एक दूसरे से मिल सकते हैं ये mixture बन सकते हैं, योगिक बन सकते हैं, लेकिन एक दूसरे में रुपांतरण नहीं हो सकता है, ये स्रस्टी का दियम है, क्योंकि दोनों के लक्षण अलग है, दोनों के गुन अलग है, इसलिए एक हो नहीं सकते हैं, तो ये हमारा जो शरीर है, जड़ और चेतन दोनों का की है, जब ये शरीर भी जो है, वो मिष्ष चेतन बन गया, इंद्रिया मिष्ष चेतन बन गई, आँखें देखने लग गई, कान सुनने लग गई, और ये चमड़ी इस परश करने लग गई, जीब सो अऊज लेने लग गई, तो इस दिरिए से पांच इंद्रिया जो है, हमारी करमेंद्रियां गानेंद्रियां वो काम करने लग जाती है, मन काम करने लग जाता है, व्यत्ति सोचने लग जाता है, बुद्धी काम करने लग जाती है, प्रग्या काम करने लग जाती है, चित है हमारा, वो विक्षित होता है, और चित जो इदर उदर जाता है, वो वर रहे तो उस मंदिर के अन्दर प्रभू बिराजमान है वो प्रभू हमारा चेतन, घमारी अत्म, हमारी शुद्धा आत्म है इसलिए इस श्रीर को हमें गंदा नहीं करना चाहिए हम मंधिर में जाते हैं तो अपने जूते बार उतार के जाते हैं विचारों को शुद्ध करके और किसी तरह के बुरे विचार लेकर के नहीं जाते हैं भगवान के पास बैठ करके मेडिटेशन करते हैं और भगवान से हम प्रात्ना करते हैं कि यह भगवान जैसे आप हो मुझे वैसा बनाओ तो ठीक वही भगवान हमारे भीतर है जिसको कि हम चेतना कहते हैं मैंने बताया जड़ और चेतन और ये मनवचन काया रूपी जो इस सोवन राज को सरीर मिला है वो पिछले जन्मों के कर्म के भुगतान के लिए मिला है और उस भुगतान के अंदर जो हाजरी है वह हमारी शुद्धात्मा भगवान की है जो की अरूपी है देखिए कितनी बड़ी विचितर बात है और कितना एक साइन्टिफिक वे है कि जो भीतर बैठा है वो अरूपी है लेकिन अरूपी होते हुए भी सारा संचालन कर रहा है वह मैं हूँ वो जो रूपी है जो दिखाई देता है वो जड़ है तो ये बात होगी कि मैं कौन हूँ मैं भीतर बिराजमा शुद आत्मा भगवान हूँ और मेरा लक्षन क्या है आज का विशे है कि मेरा लक्षन क्या है मेरा लक्षन है वो ग्याता द्रष्टा देखिए हमारी भारती संस्क्रिप्टी में ती शब्द आते है गे, ग्याता और द्रष्टा गे का मतलब होता है कि देखने की वस्तुएं हम इस अंसार में जितनी ही चीज़ां देखते हैं सब वो देखने की वस्तुएं हैं उनको हम गे कहते हैं और ग्याता का मतलब होता दृष्टा का मतोता देखना मैं आपको देख रहा हूँ यह मेरा दृष्टा भाव है और उसके बाद के अंदर पिसेश जानकारी करना कि उस वक्ती के बारे में जान करना कि वो किस तरह का व्यक्ती यह दृष्टा भाव है तो हमारी जो भीतर बिराजमा शुद आत्मा भगवान है उसके दो ही लक्षन है ग्याता दरश्टा भाव वो जानने वाला है वो देखने वाला है उसका और कोई काम नहीं वो अक्रिया है जिसके शरीर नहीं है वो क्या क्रिया करेगा वो अक्रिया है लेकिन अक्रिया होते ही विश्व का सबसे पावरफुल जो है वो आत्मा है एक आत्मा पूरे विश्व की चौरासी लाग जीवा योनी की आत्मा को पहचान लेती है और जब एपसुलूट नॉलेज होता है केवल ग्यान हो जाता है तो उसे केवल ग्यानी आत आत्मा से संसार की, भूद की, वर्तमान की, और दूसरा जड की, चेतन की, किसी भी अवस्ता की, एक ही आत्मा को, केवल ग्यानी आत्मा को, किसी भी चीज से उसे छुपी नहीं रहती है, वो absolute truth मा जानने लग जाता है, इतनी powerful होती है, और ऐसा कहा गया हमारी संस्कृति के धा आर्मी गरंतों के अंदर, जे एगे जाने, ते सब्बे जाने, जे सब्बे जाने, से एगे जाने, जिसने एक आत्मतत्व को जान लिया, उसने पूरे ब्रह्मांड को जान लिया, देखिए, हम सारे ब्रह्मांड को जानना चाते हैं, अनुभू में लाना चाते हैं, और वो अनुपों में आ सकता है क्योंकि हमारा जो भीतर विराजमान ये ग्याता दरश्टा जो शुदात्मा उसके गुण क्या है? वो अनंत ग्यान वाला है उसका ग्यान unlimited है क्योंकि वो unlimited वस्तुओं को देखता है हम जो अपनी आखों से एक दिन के अंदर ये जीवन के अंदर unlimited वस्तुओं को देखर उसके अनुसार उसके अनुरूप वो आत्मा ठल जाता है जैसे कि आम को देखा तो आम जैसा बन गया नारियल को देखा नारियल जैसा बन गया इस तरी को देखा तो इस्त्री का आकार के ने रेका मनुश्य को देखा मनुश्य के आकार में होके इन सब अवस्ताओं के अंदर रहता हुआ भी मेरा जो शुद्ध आत्मा भगवान में विशुद्ध है क्योंकि वो से चिपकता नहीं है वो उससे जुड़ता नहीं है उसका मात्र जो ह जिपकने के लिए जड़ चाहिए वो जड़ नहीं है वो चेतन तत्व है उसका तो सिर्फ एक ही काम है जानना और देखना कितनी सुन्दर बात है कि देखिए हम भेज विज्ञान कहते हैं इसको मुक्ष विज्ञान कहा जा सकता है कि हम सेपरेशन करें हम अलग अलग करें कि हम इस शरीर के अंदर जड़ और चेतन दो रह रहे हैं वो दोनों अलग हैं ये सोवन राज जो मेरा नाम है ये सोवन राज को जो सरीर मिला है ये जड़ है लेकिन इसके भीतर जो संचालन करने वाला है वो चेतन हैं दोनों अलग अलग है और दोनों को अलग मानना है और ये पूरे जीवन पर की फिलम चल रही है मनुश्य का जो है जनम से लगा के मृत्यू तक के बीज का जो जीवन काल होता है मान लिजी 80 वर्स की उमर है या 60 वर्स की उमर है तो ये 60 वर्स की फिलम हम थेटर में जाते हैं तीन गंटे की फिलम देखते हैं दो गंटे की फिलम देते हैं तो फिलम अलग है और हम अलग हैं यानि वो ग्याता दृष्टा भाव है हम तो फिलम को देख रहे हैं तो हमारा दृष्टा भाव है और एक्टर एक्टरेस और जो गटना है गटित हो रही है उसको देख रहे है वो घ्याता भाव है, जान रहे हैं, यह हीरो है, हीरो नहीं, यह एक्टिवीटी कर रहा है, यह मुहाँ जा रहा है, तो यह घ्याता द्रष्टा भाव अलग है, और यह फिल्म अलग है, उसी तरीके सम देखिये हमारे मन वचन काया होते हैं, किसी भी इस सरीर के अंदर तो तीनों जो है उसका बुगतान जो होता है डेबिट होता है, क्रेडिट होता है, दुख होता है, सुक होता है वो किसके माध्यम से होता है, सारा विचारों के माध्यम से होता है तो ग्याता दर्ष्टा भाव में क्या रहना चीए कि चिपकना नहीं है बिलकुल अलग रहना है जो हमारे विचार चल रहे हैं उसको बाईपास करो विचारों को जाने दो विचारों के साथ जुड़ो मत क्योंकि आप तो जानने वाले हो आप तो देखने वालो हर परस्तिती पूरे जीवन भर की जो परस्तिती आपके साथ में निकल रही है उसको केवल जानो उसे प्रभावित मत हो उसे मत जुड़ो क्योंकि जहां जुड़ाव होता है वा रागद्वेश होता है हम व्यक्ति जो है अगर हम सड़क पर जा रहे हैं बहुत से लोग चल रहे हैं वहां से चल रहे हैं पैदल से चल रहे हैं और हम एक दूसरे से बात नहीं करते हैं हम ट्रेन में बैटे हैं हम एक दूसरे से बात नहीं करें हम अपने कामे व्यस्त अगले वाला अगले कामे व्यस्त तो जुड़ाव नहीं होता है जुड़ाव कब होता है जह हम एक दूसरे से बात करते है तो जहां जुड़ाव है वहाँ पर रागद्वेश है तो ग्याता दर्ष्टा भाव क्या है सिर्फ जानने वाला हूँ देखने वाला हूँ मुझे विचारों के साथ मैंने जुड़ाव कि उस विचारों के साथ जुड़ने से रागद्वेश पैदा होगा और उस रागद्वेश क्या होगा कौजेश पढ़ेंगे हम कौजेश के कारण जो है हमें शरीज मिला है बुगतान के लिए ये हमारा करम बीज हमने कोज है, वो करम बीज है, पिछले जन्मों के लिए करम बीज डालके आए हैं, तो वो करम बीज है, वो आज करम फल के रूप में शरीद मिला है, और सतर असी बरस दोया करम फल मिलता रहेगा, और उस करम फल के परिणाम के रूप में हमको सुक्त दु प्रस लगती है, बिमारी आती है, ये सारी चीजें जीवन में हर व्यक्ति के दो है प्रतिष्टा होती है, मान होती है, हानी होती है, जीवन में उतार, चड़ा, उतार, दूप चाहँ की तरह हमारे चलते रहते हैं, लेकिन उन साब इस्तियों के अंदर मैं तो ग्याता दरश् शुद्धात्मा भगवान संचालित करता है, क्योंकि जड़ में तो होता ही नहीं है, जड़ में तो वन गंदरस इसपर्स होता है, उसके अंदर चेतना नहीं होती है, उसमें सुक्दों की अनुबूती नहीं होती, उसमें प्रजनन नहीं होता है, उसमें ग्रोथ नहीं होत क्योंकि वो तो मात्र जड़ है तो जड़ पदात में नहीं होता केवल चेतना में होती और चेतना की देखिए कितनी बड़ी जो है वो हमारी similarity है कि 84 लाग जीवा योनी जो उत्पति इस्तान है उसमें असंकिया असंकिया इंफिनिट जो है वो जीवित प्राणी इसरस्टी के इंदर निवाश करते हैं और अपने करमों के अनुरूप जो सुख दुख की अनुभूती वो करते रहते हूं सबका एक सा है जिसमें ग्याता दृस्टा भाव की बात कर रहा हूं ये किसी का डिसिमिलर नहीं है राम का, कृष्ण का, चूय का, मेरा, आपका, गाय का, भैस क घोडे का, उंट का गोई नहीं लेकिन जो difference है, vivid था हो शरीर के कारणों शरीर मिलता है कोजेस के कारण, जहां हर कारण के पिछे कारे जुड़ा रहता हमने cause डाल दिया है, कारे खड़ा कर दिया थे इस जनम के अंदर हमको कारे मिलेगा और कारे रूक में सरीर मिलता है, तो तो ये cause and effect का, ये शरीर effect है, ये cause and effect का जो सारवोंशिधान पर ये चलता रहता है, तो मैं बात कर रहता है, ग्याता दृस्टा भाव की, मैं इस episode से क्या कहना चाहता हूं, हमारे दाश्रिक बंदूरों को और सूपर साधना करने वाले हैं, जो गीता के अंदर निश्काम करम क की बात को समझने वाले हैं, जीवन को धन्य बनाना चाहते हैं, इस मानव जीवन से मुक्ति की और जाना चाहते हैं, तो ये विश्य उनके लिए इतना सुन्दर विश्य है, कि आप जीवन पर ग्याता दृस्टा भाव रखो, जो भी परस्तिती आ रही है, उस परस्तिती सा जुड़ो मत, क्योंकि वो परस्तिती आपने क्रियेट की है, आपने कोजिस डाले हैं, वो कोजिस जो है, इस जनम के अंदर जो है, वो एफेक्ट बन करके आ रहे हैं, और आपको जो फिलम लेकर के आए हो, जो आप टैप मन वचन काया की तीन टैप रिकॉर्डिंग करके ल आपको कोई सोतंता नहीं, एक स्वास लेने की भी सोतंता आपको नहीं हैं, लेकिन आप सोतंतर किसमे हो, आप सोतंतर ग्याता दर्ष्टा बाव में हो, आप इस बात में सोतंतर हो, कि आप ग्याता बाता दर्ष्टा बाव से उसको देखते रहो, जैसे कि आप फिलम देख हो जैसे कि आपके पहाड़ी हिलकी ओपर बैटे हो तो दर्शनी है जो सिनेरी इसको मात्र देख रहे हैं उसके साथ जुड़ो मत विचार आ रहे हैं विचारों को बाई पास करो उसके साथ जुड़ो मत यही है कि मैं तो जानने वाला हूँ मैं तो देखने वाला हूँ मैं त अंकोत किर्न हूँ और मैं जो है अनंत सुख वाला हूँ चारों तरफ मेरे सुख का सागर लहरा रहा है कहीं जीवन के अंदर मेरे दुख नहीं अक्षय सुख वाला हूँ तो इसलिए अक्षय शुख कब है कि अरूपी अवस्था में ग्याता दृष्टा बाओ में जो है यह भगवान कुष्ट ने भी गीता के अंदर जो है वह अठारा ध्याय लिखे जिसमें की च्छ ध्याय प्रतम जो है वो करम योग के हैं दूसरा ग्यान योग के हैं तीसरा बक्ती योग है साब में उन्होंने ग्याता दृष्टा बाओ गिर उन्होंने अर्जुन को जितना भ बूटी को समझ के करो और तुम अलग हो तुम तो वो ग्याता दर्ष्टा भावाली आत्मों और सामने जो तुम्हारे वो स्वयम आये हैं लड़ाई करने के लिए जगडा करने के लिए और तुम क्षत्री हो तो तुम्हारे ये कर्तब है तो ग्याता दर्ष्टा भाव स्रीक अलग है और अरजुन की जो आत्मा है वो अलग है क्योंकि अरजुन की आत्मा की बिना अर्जन की गांडीव कैसे चलाएगा, वो हतियार कैसे, कोई वक्ति कुछ कर नहीं सकता आत्मा कि साक्षिश से होता है और भीतर अगर आत्मा शुद्धात्मा भगवान दिराजमा नहीं होता है तो राम नाम सत होता आपको उन्हें देखा होगा कि एक एक वक्ती लास्ट ब्रीद ले रहा है और वो बैठा है वो ब्रीदिंग कर रहा है आखे खोल रहा है आपसे बात भी कर रहा है लेकि दूसरे खशन देखते हैं कि उससे बात करना बंद कर दिया उसका हंसा उड़ गया उसकी आत्मा वो सरीर को छोड़ करके दूसरे सरीर के अंदर चली गई जो मूहल तक तो था जो संचालन करने वाला ग्याता दृष्टा था वो चला गया दर्शेकन सुतागन पाई और बैनो आपका बहुत बहुत धन्यवाद पुनुर्थान कारिकरम हाई लेवल की बातें आपको परोस्ता है और उचस्तर की बातें उच मुल्यों वाली बातें आपको देखता है और हमारे जो मुल्य गर गए है उन मुल्यों की पुनरिस्ता अपना कैसी भारती संस्कृती इतनी संब्रिद संस्कृती है इसी कारना हम धर्म गुरु देश विश्व के रहे है और आज भी हमारे में उतनी संभावना है हमारे आत्विश्वास को जगाना है और हमारी खोई हुई मुल्यों की जो अवस्ता है उनको प्राप्त करना तेसी क्रम में आपका जीव नानन में हो मंगल में हो, सुक में हो आप ग्याता द्रस्टा भाव में रहते हुए अपने जीवन का कल्यान करके सिद्ध, बुद्ध, मुक्त बने आपके प्रती मंगल भावन